नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Education Line में। दोस्तों, राजस्थान बोर्ड परीक्षा कक्षा दसवीं का गणित का जो पेपर 27 March को होने वाला है वो पेपर यहाँ पे लेके आ चुके हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे सारे प्रश्नों को हम सॉल्यूशन के साथ देखने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को एंड तक आपको देखना है और पूरा हंड्रेड परसेंट हूबहू पेपर पैटर्न है वो आपको एग्जाम में मिलने वाला है। तो आपको इन प्रश्नों को अच्छे से प्रैक्टिस कर लेनी है अभी से, ठीक है, ताकि एग्जाम में कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बाकी ये पूरा पेपर अगर पीडीएफ फाइल आपको चाहिए तो हमारा ऐप है वो आपको डाउनलोड कर लेना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या फिर आप प्ले स्टोर पे Education Line सर्च करोगे तो आपको ऊपर मिल जाएगा। तो चलिए अपन यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल जो पूर्णांक आपके अस्सी नंबर हैं, समय आपको पता ही है, लगभग आपके जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेंगे वो बाईस परसेंट या पच्चीस परसेंट तक रह सकते हैं और पूरे जो प्रिंटेड पेपर है वो आपको दो तीन मिलेंगे। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले सेक्शन ए की हम बात करेंगे। यहाँ पे जो आपको प्रश्न पूछे जाएंगे वो देखते हैं। पहला प्रश्न जो आपको पूछा गया है नाइन्टी सिक्स और चार सौ चार का महत्तम समापवर्त्य है वो आपको बताना है। तो यहाँ पे इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मैं डायरेक्ट आंसरों की बात करूँगा यहाँ पे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी है वो आपको यहाँ पे टिक कर लेना है। यदि द्विघात बहुपद x square plus two x minus two x minus पंद्रह के शून्य पी और क्यू है तो पी प्लस क्यू का मान है वो आपको ज्ञात करना है। तो यहाँ पे देखिए आप इसका पूरा मैथमेटिकल रूल भी आप इसका अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, आपको जैसा लगे, ठीक है। तो इसका देखिए आप कैसे निकालेंगे, एक्स स्क्वायर तो आपका है ही, तो यहाँ पे पाँच x minus plus two three x minus पंद्रह ये आपका बन गया, पाँच तीन पंद्रह आपका बन ही जाएगा, माइनस पाँच में से प्लस के तीन जाएंगे तो दो बन ही जाएंगे। तो एक्स ब्रैकेट में लिया, एक्स माइनस का यहाँ पे आपका पाँच आ गया, ठीक है, यहाँ पे प्लस का तीन आपने कॉमन ले लिया, एक्स और तीन पंजे पंद्रह, ठीक है। तो यहाँ पे क्या क्या आ गया देखिए, एक तो तीन आ गया और एक आ गया आपका पाँच, ठीक है। तो इस प्रकार से जो तीन है वो तो मेरा माइनस का चला जाएगा, लेकिन जो प्लस का पाँच है वो प्लस का आ रहा है मेरा पी और प्लस क्यू का मान पूछा है यहाँ पे, तो यहाँ पे कितना बन जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी बन जाएगा पाँच वाला, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे आंकड़ों का जो दो तीन चार पाँच छः का माध्य वो आपको निकालना है, तो माध्य आप निकाल ही लेंगे, तो ऑप्शन नंबर बी है वो आपका सही आंसर है। आगे देखिए, यदि टू एक्स प्लस वाई बराबर छः हो तो इसको संतुष्ट करने वाला युग्म कौन सा होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दो और दो। देखिए यहाँ पे दो, यहाँ पे आपको दो है, गुणा में आपको दो है, फिर ब्रैकेट में यहाँ पे क्या आ जाएगा प्लस का और दो है। तो यहाँ पे देखिए दो और दो कितने बन गए मेरे, चार और प्लस दो छः बन गए, बराबर में भी छः दिया गया है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद जो है वो छः है और सार्व अंतर तीन है, तो समांतर श्रेणी क्या होगी, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा, समांतर श्रेणी ये हो जाएगी। आपको जो सार्व अंतर है डी ए वगैरह ये आपको ध्यान रखना है भाई। आगे देखिए, दो त्रिभुजों के सर्वांगसम होने के लिए निम्न में से कौन सी प्रतिबद्धता पर्याप्त नहीं है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए रहेगा एस एस ए।
बिंदु चार जो ए है वो चार जीरो है और बी है वो जीरो चार को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु के निर्देशांक हमें ज्ञात करना है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देखिए आप इस प्रकार से भी यहाँ कर सकते हैं, पहला आपका एक्स होगा, दूसरा आपका वाई होगा, फिर एक्स होगा, फिर आपका वाई होगा, ठीक है। तो देखिए एक्स में चार है, मतलब इस प्रकार से पॉजिटिव में चार है, वाई आपका जीरो है, फिर वाई जीरो है और पॉजिटिव में चार है, इस प्रकार से है, ठीक है। तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है वो बन जाएगा। यहाँ पे ये देखिए इधर भी चार आपका आ जाता है, इधर भी चार आ जाता है, तो ये जो रूट है वो मेरा क्या बन जाएगा, रूट दो बन जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे दो दो वाला आंसर बन जाता है। यदि कोस ए बराबर तीन बटा पाँच है तब साइन ए का मान है वो आपको फाइंड आउट करना है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए किसी मीनार की छाया उसकी ऊंचाई के आधार के बराबर है तो सूर्य का उन्नयन कोण बताना है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पैंतालीस डिग्री। वर्ग अंतराल दस और पच्चीस का वर्ग चिन्ह क्या होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी रहेगा सत्रह पॉइंट पाँच। किसी वृत्त के व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं परस्पर होती है तो समांतर होती है। देखिए किसी वृत्त के व्यास पर, ये वृत्त है, इसका जो व्यास है वो इधर है और इधर है, तो यहाँ पे जो रेखाएं खींची जाएगी वो आपस में समांतर होगी। आगे देखिए यहाँ पे एक सात भुजा सेंटीमीटर वाला घनाकार ब्लॉक के ऊपर एक अर्ध गोला रखा हुआ है, अर्ध गोले का अधिकतम व्यास क्या हो सकता है, तो ये हो जाएगा इक्कीस सेंटीमीटर। आगे देखिए चतुरांश में बने त्रिज्यखंड का कोण है वो कितना होता है, तो नब्बे डिग्री का होता है। आगे देखिए एक पासे को एक बार फेंका जाता है, अभाज्य संख्या को प्राप्त करने की प्रायिकता है वो क्या होगी, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एक बटा दो। देखिए अभाज्य संख्याएं क्या कौन कौन सी हो सकती है, तीन और पाँच और दो, ठीक है। तो तीन अभाज्य संख्या होंगी पूरी टोटल छः हो जाएगी, तो एक और दो, तीन एकम तीन और तीन दूना छः। देखिए श्रेणी आपको माइनस चार, माइनस एक, दो, पाँच और दसवां पद है वो आपको याद करना है, तो यहाँ पे हो जाएगा तेईस। इसके बाद देखिए यहाँ पे निम्नलिखित रिक्त स्थान वाले प्रश्न पूछे जाएंगे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं समांतर श्रेणी आपको दिया गया का प्रथम पद और सार्वंतर बताना है, तो प्रथम पद तो आपको तीन ही मिल जाएगा, सार्वंतर की बात करें तो तीन और एक है यहाँ पे, ठीक है, फिर माइनस का एक, माइनस का तीन है, मतलब दो आ रहा है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे साइन स्क्वायर साठ डिग्री, कोस स्क्वायर साठ डिग्री का मान है वो क्या होगा, तो ये आप निकाल ही लेंगे बाकायदा। एक शंकु की त्रिज्या छः सेंटीमीटर है, ऊंचाई आठ सेंटीमीटर है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई आपको बतानी है। तो बाकी के प्रश्न आप यहाँ पे देख लेंगे, ये सारे प्रश्न आपके एग्जाम में इंक्लूड होने वाले हैं, तो आपको इनको देख लेना है भाई। आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर रहेगी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अपने दोस्तों को भी भेज देना, ताकि मैथ में जो डिफ़िकल्टी समझते हैं तो वो पूरा पेपर एक बार अच्छे से रीड कर ले और इन्हीं प्रश्नों के ऊपर है वो अभ्यास कर ले, ताकि 27 March को जो पेपर होगा वो बिल्कुल आपका अच्छा रहेगा, ठीक है। तो ये आप देख लेना, बाकी मैं स्लाइड कर देता हूँ। पेपर की पीडीएफ फाइल ऑलरेडी ऐप पे अपलोड की जा चुकी है, वहाँ से आप इसको कभी भी देख सकते हैं भाई, ठीक है। ये बाकी माध्य वगैरह जो भी है आपके प्रायिकता से रिलेटेड हो गया, बारंबारता बटन वगैरह हो गया, ये सारे प्रश्न आपको यहाँ पे देख लेने हैं, ये देख लीजिए भाई, ठीक है। तो इसी प्रकार का प्रश्न पत्र आपको एग्जाम में दिन मिलने वाला है, तो इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं। मिलते हैं अगले पेपर के साथ, धन्यवाद।